सरकार ने इंदरावास योजना बनाई है ताकि गरीब परिवारों का पक्का मकान बन सके परन्त बहुत अफसोस की बात है कि सिद्धाद नगरजनपत के डुमरिया गंजबलाक के बायताल गाव में राम जनक सही तीस लोगों का इंदरावास ना बनने से काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है आपका अबीके सूची में नाम है आपका इंदरावास बना है अभी नहीं आज तक क्यों है बन पाया आपको अबार्दान जी से पुराने वाले से कहे थे तो उन्होंने कहा हो जाएगा लखिन अभी हुआ नहीं है नय वाले से कहे तो वह भी कह करें कि हो जाएगा जल्डी से जल्डी हो जाएगा कि आलosp मजूरे जुरी करिके लावजय का बेचाने शुटवन वाले से नहीं हो बीगा जाता है कर दिस से अब कहीं से आगला है हम लोग मजूरी करके तो कम कि एक मठागा आराम दो जाए तो दृस हो सकते है आपका इंदरावास बना है? नाइ बना गए आपने कोई परियास किया कि आपका इंदरावास बना गए? दो बच्चे छोटे छोटे थे एक को लाइट लग गया ये अभी छोटा है और आपके पती है? हमारा पती तो 16 साल तो हो गया इसको आने गए इसको आपको बहुत दिकत हो रही है उन्तों यही चाहते हैं भिया बन जाए तो अच्छी बात है भिया हमारा गार सब चू रहा है मैं और मेरा समदाय चाहता है कि गरीब परिवारों का इंदरावास बने ताकि इनकी समस्या दूर हो सके आप सभी वीडियो देखने वाले दर्सकों से हमारा आपील है कि आप लोग सिद्धाद नगर जनपत के डुमरिया गंज बलाक के वीडियो का मुबाइल नंबर है 94-46 4888 पर फोन कर दबाव बनाए मैं ब्रह्मजी सिद्धाद नगर उत्तर परदेश से इंडिया एनहर्ड के लिए